कहानी शुरू होती है एक पपेट थियेटर से, जहां बैस्टर नाम का एक पपेट मास्टर लोगों को अपना पपेट सू दिखा रहा होता है, वो इस काम में बहुत ही महिर था, वो एक मैजिकल डिस्क की मदद से उन पपेट्स में जान डाल देता था, जिसकी वजह से लोग के हिसाब से कंट्रोल कर सके, उसके पास तीन पपेट्स थे, जिनके नाम थे ग्रमपी, ब्रेंली और डिमपिट, वो सारे पपेट्स बैस्टर को इस डिस्क से छेलचार करने से मना करते हैं, क्योंकि उन्हें नहीं पता कि उस डिस्क में चेंज़िज करने से क्या होगा, प जो देखने में किसी लकडी का बना हुआ लग रहा था, वो अब बहुत ही बड़ा हो चुगा था, वो हशने लगता है, उसे इस रूप में देखकर वो तीनों पपेट्स भी बहुत डर रहे होते हैं, अब यहां से सीन सिफ्ट होती है, और हम हार्वी नाम के एक लड़के क को देखते हैं, जो अपने डॉग जेरी के साथ अपनी सैकल से स्टंट करता हुआ अपने घर पहुचता है, वहां उसे उसकी दोस्त मोनिका मिलती है, हार्वी उससे कहता है कि आज उसने एक नई गेम खरी दी है, जिसका नाम पपेट मास्टर है, और वो अपने घर के अंद खेलने लगता है, तभी कुछ दिर बाद उसके डैड उसके कमरे में आते हैं, वो जल्दी से अपना गेम को छुपा कर पढ़ने का नाटक करने लगता है, उसके डैड उससे कहता है कि वो काम पे जा रहे हैं, और उसे सारा दिन गेम खेलने से मना करके वहां से चले जाते है उनके वहाँ से जाते ही आरवी फिर से गेम खेलने में बीजी हो जाता है वो गेम खेलने में इतना बीजी था कि उसे पता भी नहीं चलता है कि कब रात से वापस सुबा हो गई उसने पूरा गेम खत्म कर लिया था अब उसे सिर्फ अपना नाम इंटर करना था जिससे वो उस game के hall of fame में सामिल हो जाएगा वो बहुत खोस हो जाता है तब ही उसे आवाज आती है कि उसके dad घर आ चुके है वो तुरंद game को एक board से छुपा कर सोने का नाटक करने लगता है उसके dad देखते हैं कि वो अभी तक सो रहा है वो उसे देखने जाते हैं पर हार्वी के जूतों पे पैर पढ़ने की वज़ा से वो वहीं गिर जाते हैं और इसी के चलते हार्वी का computer भी दिखने लगता है वो जल्दी से उसे छुपाने की कोसिस करने लगता है पर उसके dad देख लेते हैं और उससे गुस्से में कहते हैं कि वो फिर से सारा दिन गेम खेलता रहा हर्वी जल्दी से अपना नाम टाइप करने लगता है पर उसके डैड उसके हाथ से जोआइस्टिक छीन लेते हैं और छीना जप्टी में हर्वी का कम्प्यूटर तूट जाता है हर्वी अपने डैड से गुस्सा होकर चला जाता है वो कहता है कि वो कभी उससे प्यार नहीं करते हर्वी अपने स्कूल के लिए निकल जाता है वो घड़ी में देखता है कि वो बहुत लेट हो चुका है वो अपने स्पीड बढ़ा देता है इधर मोनिका अपने टीचर को हर्वी का वेट करने को कह रही होती है पर वो सब बिना हर्वी को लिये ही ट्रिप पे चले जाते हैं हर्वी वहां देखता है कि उनके सहर का मेर वहां के म्यूजियम तुड़वा रहा है ये वही म्यूजियम था जिसे उसके डैड बचानी की कोसिस कर रहे थे वहां दोवरकर अपने jcb से उस म्यूजियम को तोड़ने के लिए बढ़ते हैं पर जेरी उन्हें रोकने लगता है हर्वी भी उन्हें रोकने के लिए वहां आ जाता है वो एक पत्थर उठा कर उनकी तरफ फेकता है जो उस JCB के इंजन में चली जाती है जिसकी वज़ा से वो खराब हो जाता है और वो JCB आट अफ कंट्रूल हो जाता है वहीं कुछ दूर पे मोनीका भी छुपकर ये देख रही थी वो भी हार्वी के चलते अपने ट्रिप पे नहीं गई थी हार्वी के डैड वहां के मेर को कॉल करके उस म्यूजियम को तोड़ने से मना कर रहे थे क्योंकि वो उनकी सहर की एक बहुत पुरानी धरोहर है जिसे उन्हें अच्छे से समाल कर रखना चाहिए पर मेर उसे बताता है कि अब तक तो वो म्यूजियम तूड़ भी चुका होगा वो जल्दी से म्यूजियम की तरफ भागता है इधर JCB के आगे का हैमर गिरने की वज़ा से म्यूजियम के आगे बहुत बड़ा सा गड़ा होने लगता है जिसमें हार्वी और जरी गिर जाते हैं उसे बचाने के लिए मोनिका आती है और वो भी उसके अंदर गिर जाती है हार्वी को वहां अंदर एक कमरा दिखाई देता है जहां बहुत से डरावने दिखने वाले पपेट्स रखे हुए थे हार्वी को वहां मोनिका भे मिलती है तभी हार्वी को वहां दिवार पे एक डिस्क दिखाई देता है जो उसे उसके joystick की तरह ही लगता है वो उसे वहाँ से निकाल लेता है और उसे on कर देता है वहाँ फिर से वही lightning होती है और वहाँ के नीचे से एक घूमती हुई CD निकलती है जो उपर की तरफ जाती है वो तीनों उसके सारे उपर आ जाते हैं हर्वी के डैड भी भागते भागते म्यूजियम तक पहुँच चुके थे वो देखते हैं कि म्यूजियम तो अभी भी सही सलामत है हर्वी मोनिका और जैरी उपर एक बहुत बड़े रूम में पहुँच चुके थे वहाँ उन्हें बहुत से puppets दिखाई देते हैं तब ही वहाँ उन्हें वही तीन बैस्टर के puppets दिखाई देते हैं डैंपिट ब्रेनी से कहता है कि हर्वी के हाथ में वो magical disc है मतलब यही हमारा नया master है वो हर्वी से पूछता है कि क्या वो उनका नया master है हर्वी कहता है कि वो किसी का master नहीं है तब ब्रेनी हर्वी को समझाता है कि उसके हाथ में जो disc है उसी की मदद से puppet master सारे puppets को कंट्रोल करता है हर्वी उसे गौर से देखने लगता है और कहता है कि क्या वो भी इने कंट्रोल कर शकता है ब्रेनी उससे कहता है कि तुमें ये साबित करना होगा कि तुम इस disc की power को समाल सकते हो उसके बाद तुम एक puppet master बन जाओगे और फिर तुम सारे puppets को वापस से जिंदा करके इस theater को पहले की तरह एक खुबसूरत बना सकते हो मोनिका उनसे कहती है कि ये कोई theater नहीं बलकि museum है जो कि कुछ दिनों में ही तोड़ दी जाएगी वो तीनों वहाँ से जाने लगते हैं तब वो तीनों puppet उन्हें अपने पुराने master बैस्टर की कहानी एक play के जरिये बताते हैं कि कैसे उनके master ने power के नसे में अंधे होकर अपने heart को इस disc में डाल दिया पर उसके बाद उसे इस disc के power ने हमीशा के लिए कैद कर लिया Dimpet Harvey से कहता है कि वो चाते हैं कि वो उनका नया master बने और उनके greatest master के hall of fame में सामिल हो जाएं ये सुनके Harvey को उसके game की याद आती है और वो उनकी मदद करने को तैयार हो जाता है वो Harvey को ये disc वहाँ उपर center में रख देने को कहते हैं जिससे उनके बाकी के puppets जिंदा हो जाएंगे Harvey डिस्क के पीछे एक button के बारे में पूछता है ब्रेनी उससे वो button को हाथ लगाने से मना करता है क्योंकि इसी के वज़े से उसके पुराने master ने सब कुछ बरवाद कर दिया था Harvey उस डिस्क को फिर से घुमाता है और इस बार उसकी वज़े से एक dragon puppet वहाँ गिरता है जो अपने मुह से आग भी निकाल सकता था और Harvey उस डिस्क की मदद से उसे control कर सकता था Brainy Harvey को वह डिस्क को उसके सही जगा पे रख देने को कहता है जो बिलकुल उनके उपर था तब ही वहाँ Harvey के डैड अंदर आ जाते हैं सारे puppets अपने आपको छुपाने लगते हैं वो dragon भी वहाँ बेजान puppet की तरह ही लेड जाता है Harvey के डैड उसे वहाँ देख कर उस पे बहुत गुस्सा करते हैं वो कहता है कि उसने उनके पूरे museum को परवाद कर दिया Harvey अपने डैड को समझाने की कोसिस करने लगता है और उन्हें वो magic disc भी दिखाता है और उन्हें सब कुछ बताता है उस magical disc के बारे में और उन्हें सब कुछ बताता है उन puppets के बारे में पर उसके डैड उसकी कोई भी बातों का भरोसा नहीं करते हैं उन्हें लगता है कि Harvey हमेशा की तरह बस बाते बना रहा है Harvey उस dragon को उठा कर उन्हें दिखाने की कोसिस करता है पर वो dragon बिना कोई हरकत की ये वैसे ही पड़ा रहता है Harvey इस बात से बहुत गुसा हो जाता है वो कहता है कि कभी भी उसके डैड उसके भरोसा नहीं करते क्योंकि उन्हें सिर्फ अपने म्यूजियम से प्यार है उसके डैड भी सोचने लगते हैं कि वो Harvey पे कुछ जादा ही गुसा कर गए और वो उस डिस्क को उसे वापस देने लगते हैं तभी पीछे से एक ग्रमपी उन्हें मार कर गिरा देता है और वो बाकि से भी पॉपिट्स डिस्क को गिरने से बचाते हैं ब्रेनी वो डिस्क Harvey को दे देता है और जल्दी से उसे उपर वहां लगा देने को कहता है Harvey उस ड्रैगन पे बैट जाता है और उपर की तरफ जाने लगता है उसके डैड उसके पीछे भागते हैं और वो उस ड्रैगन की पूछ में लटक जाते हैं किसी तरह Harvey उपर तक पहुँच पाता है उसके डैड अभी भी वहीं हावा में लटके हुए थे वो Harvey को मना कर रहे होते हैं पर Harvey उस डिस्क को वहां सेंटर में लगा दीता है जिसके बाद वो पूरा म्यूजियम उपर आसमान की तरफ जाने लगता है ब्रेनी उसे कहता है कि ये डिस्क को स्टॉम क्लाउड से इनर्जी मिलेगी और सारे पपेट्स जिन्दा हो जाएंगे कुछ देर में ही उनका म्यूजियम स्टॉम क्लाउड तक पहुँच चुका था और उससे डिस्क को इनर्जी मिलती है जो वहाँ बाकी के पपेट्स तक पहुँचती है और वो सब जिन्दा होने लगते हैं पर तभी हर्वी के डैड आकर उस डिस्क को निकाल देते हैं और वो म्यूजियम वापस से नीचे अपने जगा पे आ जाता है हर्वी अपने डैड पे बहुत गुश्सा करता है कि वो कब उस पे बिलीव करना सुरू करेंगे वो जाकर डिस्क को उठाता है वो अब भी काम कर रहा था और तभी वहाँ हल अफ फेम का बोर्ड उनके सामने उभरता है वहाँ अब तक के सारे ग्रेटेस्ट मास्टर के लिष्ट में हर्वी का भी नाम होता है वहाँ के सारे पपेट्स हर्वी की जीत में उसके लिए उसे बधाई देने लगते हैं तभी हर्वी के नीचे वही सीडी खुलती है और वो सब नीचे के रूम में पहुंच जाते हैं जहां वो डरावने से दिखने वाले पपेट्स रखे थे हर्वी उन सारे पपेट्स को भी जिंदा करने का सूचता है सब उसे ऐसा करने से मना करते हैं पर हर्वी कहता है कि वो अब एक मास्टर है इसलिए वो इन सब को भी जिंदा करेगा वो उन सब को जिंदा करने की कोसिस करने लगता है पर वो डिस्क काम नहीं कर रहा था वो उस डिस्क के पीछे के बटन को दबा देता है उसके ऐसा करते ही वहां नीचे से एक बॉक्स निकलता है जिसमें उन पपेट्स का पुराना मास्टर बैस्टर होता है बैस्टर अपने पावर से वहां के पपेट्स को जिन्दा करने लगता है जो सब उसके गुलाम थे ग्रंपी उसे ये सब बंद करने को कहता है पर वो उसे और ब्रेनी को भी अपना गुलाम बना लिता है हर्वी अपने डिस्क की मदद से उसे रोकने की कोसिस करता है पर बैस्टर उसे वो डिस्क उसे दे देने को कहता है पर हर्वी उससे कहता है कि वो उसे हरा कर इन सब को उसकी गुलामी से आजाद करवा देगा बैस्टर उस पर हमला कर देता है और उससे वो डिस्ट छेनने के कोसिस करने लगता है हर्वी को बचाने के लिए उसके डैड आगे आते हैं पर बैस्टर अपने पावर से उन्हें भी एक पपिट बना देता है, और वहाँ के सारे पपिट्स हर्वी को पकड़ने के लिए उसकी तरफ जाते हैं, बैस्टर हर्वी के हाथ से वो डिस्ट छेन लेता है, वो तीनों किसी तरह अपने आपको उन पपिट्स से बचा कर जाते हैं, वो जगा उन्हें एक लैब की तरह लग रही थी, यह वही जगा थी, जहां बैस्टर ने उस डिस्क में चेंजेज किये थे, मोनिका हर्वी से कहती है, कि उन्हें बैस्टर से वो डिस्क हसिल करने होगी, तभी उसके डैड और वो पपेट्स वापस आ सकते हैं, हर् बैस्टर बाहर आकर सहर के लोग और पूरे सहर को ही पपेट्स में बदनने लगता है, तब तक हर्वी और मोनिका भी उपर पहुंच चुके थे, हर्वी चुपता हुआ बैस्टर के नजदीक पहुंचता है, और किसी तरह उससे वो डिस्क छीन लेता है, और वो भाग कर उ वापस से उसके जगा पे लगा देता है, जिससे उसके डैड और वो तीनों पपेट्स वापस से जिन्दा हो जाते हैं, पर बैस्टर फिर से वो डिस्क हर्वी से छीन लेता है, और उसे वहाँ उपर से नीचे फेक देता है, पर उसके डैड उस ड्रैगन को लेकर आते हैं, और उसे बचा लेते हैं वो कहते हैं कि उसे किसी भी हाल में इस बैस्टर को हराना होगा नहीं तो वो पूरे सहर को पपेट्स में बदल देगा हर्वी उसे रोकने पहुचता है वो बैस्टर अपने बैट्स को उस पे हमला करने भेजता है पर ड्रेगन की आग से वो सारे बैट्स खत्म हो जाते हैं बैस्टर अब भी अपने पावर से उन पर हमला कर रहा होता है हर्वी उसके हमलों से बचने की कोसिस कर रहा था वो अपने डैट से उसका ध्यान भटकाने को कहता है और वो जाकर उससे वो डिस्क छीन लेगा वो सब बैस्टर की तरफ बढ़ते हैं उसके डैट वहाँ से जंप करके बैस्टर तक पहुँचते हैं और वो जल्दी से कूद कर उसके हाथ से वो डिस्क छीन लेता है पर बैस्टर मोनिका को पगड़ लेता है और उसके बदले में उससे वो डिस्क वापस मांगता है हर्वी सोचने लगता है कि इस डिस्क में ऐसा क्या है कि इसे लेने के लिए ये कुछ भी कर सकता है तब उसे बैस्टर की तस्वीर यादाती है और वो जाकर उस डिस्क को उसके heart के पास लगा देता है जिसके तुरंत बाद उसके सरीर से green colors के gas निकलने लगते हैं और वो अपने असली रूप में आ जाता है बैस्टर हार्वी को उसके वापस से असली रूप में लाने के लिए thanks बोलता है और वो गायब हो जाता है सारे लोग जो puppets बन चुके थे वो वापस से ठीक हो जाते है उस डिसक को museum में रख दिया जाता है जिसे देखने के लिए बहुत से लोग आने लगे थे और उस puppet theater को भी सहर के लोगों के लिए फिर से खोल दिया गया और इसी के साथ ये movie यहीं खत्म हो जाती है तो वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज डू लाइक और शेर दा वीडियो और प्लीज सब्सक्राब तो माँ चैनल और प्रेस देट बेल आइकन